सो हेलो प्यारे बच्चों, तो देखिए आज हम सॉल्व करेंगे प्रश्नावली 7.1 का पार्ट 3। ठीक है, इससे पहले हमने दो पार्ट बना दिए हैं जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर 5 तक आपको सॉल्व करा दिया है। यदि आपने दोनों पार्ट नहीं देखे तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Class 10 के मैथ के पूरे syllabus का सॉल्यूशन देखना चाहते हैं चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर 15 तक, तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Class 10 मैथ के पूरे syllabus के वीडियो देखें और चैप्टर वाइज भी दिया हुआ है। ठीक है, चाहो तो instagram पे ही फॉलो कर सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन आप वहाँ से हमसे कर सकते हैं। ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या है देखिए, छठा, निम्नलिखित बिंदुओं द्वारा बनने वाले चतुर्भुज का प्रकार यदि कोई है तो बताइए तथा अपने, ठीक है, अपने उत्तर के लिए कारण भी दीजिए। तो देखिए ये बिंदु दिए हुए हैं, 1 2 3 4 बिंदु दिए हुए हैं, तो बताना है कि कौन सा चतुर्भुज बन रहा है और कारण भी देना है। ठीक है, तो देखिए फर्स्ट नंबर ये दे रखा है, इसको हम सॉल्व करेंगे, बताना है कौन सा चतुर्भुज है। ठीक है, तो दूरी निकालनी पड़ेगी, पहले हम निकालते हैं बिंदु ए बी के बीच की दूरी। ठीक है, देखिए ये एक्स वन होगा ये वाला और ये वाई वन होगा, आप लिख लीजिएगा ऐसे एक्स वन बराबर ये वाली वैल्यू। ठीक है, और ये वाली वैल्यू होगी आपकी एक्स टू की और ये वाली वैल्यू होगी आपकी वाई टू की। ये वाली जो वैल्यू होगी वो आपकी होगी एक्स थ्री की और ये वाली वैल्यू वाई थ्री की। ये वाली वैल्यू होगी आपकी एक्स फोर की और ये वाली वाई फोर। ठीक है, बस बच्चे क्या करते हैं कि एक्स वन एक्स टू कर देते हैं, ध्यान दीजिए X X two X three, ऐसी गलती बहुत करते हैं। ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। तो पहले निकालेंगे ए बी के बीच की दूरी, किसके, ए बी। ठीक है, तो ए बी के बीच की दूरी, देखिए बिंदु क्या है, एक्स वन एक्स टू है ना, तो करते हैं, हो जाएगा formula X two minus X one का होल स्क्वायर और plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। ठीक है, वैल्यू पुट करते हैं इसमें, एक्स टू कितना है आपका, एक्स टू है एक, तो एक आ जाएगा, माइनस एक्स वन कितना है आपका, एक्स वन है माइनस वन। अब देखिए ये पहले से माइनस है और एक्स वन की वैल्यू है माइनस वन, तो यहाँ पे माइनस वन आएगा और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। ठीक है, तो ये इसका स्क्वायर, फिर प्लस वाई टू कितना है आपका, वाई टू है आपका ज़ीरो, फिर माइनस वाई वन कितना है आपका, वाई वन है माइनस टू, तो ये पहले से माइनस है और ये माइनस है। ठीक है, तो वाई वन की वैल्यू वैसे ही माइनस है तो ये प्लस टू हो जाएगी। ठीक है, इसका होल स्क्वायर, ये चल रही है ए बी के बीच की दूरी। अब हो जाएगा ए बी बराबर वन प्लस वन टू और टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, प्लस यहाँ पे तो जीरो प्लस टू यानी टू, टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर। इसको अब आप जोड़ेंगे तो कितना आएगा ये अंडर रूट आठ, और इसको खोल देंगे अंडर रूट आठ को तो आपका ये आ जाएगा ए बी बराबर दो अंडर रूट दो। यदि नहीं खोलना आता है तो देखिए अंडर रूट कैसे खोलते हैं, आठ दो चौक आठ, दो दूनी चार और दो एकम दो। जो जोड़ा बनता है उसको बाहर ले लेते हैं एक बार, और जो बचता है उसको अंडर रूट में, तो ऐसे खोलते हैं इसको, ठीक है, क्लियर है ना। तो इतना आ गया ये। वर्ग मात्रक भी लगा सकते हैं आप इसके आगे, वर्ग मात्रक, ठीक है। उसके बाद हम निकालेंगे किसके, देखिए ए बी के निकाल दी, अब निकालेंगे बी सी के, ठीक है। बी सी के बीच की दूरी, बी सी दूरी से पता लगेगा हमें कि कौन सा चतुर्भुज है, बीच की दूरी। अब चाहे बनेगा फॉर्मूला, देखिए बिंदु क्या क्या है, हम कर रहे थे x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। अब बिंदु ये हैं तो क्या आएगा x three minus x two का होल स्क्वायर, ठीक है, x three minus x two का whole square plus y three minus y two का होल स्क्वायर, ठीक है, y three minus y two का होल स्क्वायर। माफ़ी चाहते हैं गाइस, साउंड सुनाई दे रहा होगा आपको। तो बी सी के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी अब देखिए, एक्स थ्री कितना है आपका, एक्स थ्री है माइनस वन, ये देखिए माइनस वन है ना, तो माइनस वन, फिर ये माइनस ये आ गया। एक्स टू कितना है आपका, एक्स टू है देखिए केवल वन, ठीक है, तो ये वन इसका whole square plus y three आपका कितना है, वाई थ्री देखिए टू है, ये देखिए टू है वाई थ्री टू, फिर माइनस वाई टू कितना है आपका, वाई टू है आपका ज़ीरो, कितना है गाइस ज़ीरो, इसका होल स्क्वायर, ठीक है। अब ये कितना हो जाएगा देखिए बी सी बराबर, ये देखिए माइनस वन माइनस वन कितना होता है प्लस होता है, लेकिन चिन्ह माइनस का आता है, तो माइनस माइनस जुड़ जाएगा यानी माइनस टू हो जाएगा, और इसका होल स्क्वायर, और ये प्लस टू का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा आपके पास कितना। अब चाहे माइनस की संख्या हो या प्लस की संख्या हो, उसका आप जब भी स्क्वायर करेंगे यानी वर्ग करेंगे तो वो हमेशा प्लस में आता है। तो माइनस दो का वर्ग कितना हो जाएगा चार, प्लस का ही, और ये माइ <clears throat> ये प्लस है बीच में, दो का वर्ग ये भी चार, यानी कि ये भी हो जाएगा आपका अंडर रूट का आठ। इसको खोल देंगे कितना आया था अभी ऊपर, अभी खोला था, बी सी बराबर भी आ जाएगा आपका दो अंडर रूट दो मात्रक, ठीक है। अब देखिए ए बी के बीच की दूरी हो गई, बी सी के बीच की दूरी हो गई, अब निकालेंगे हम सी डी के बीच की दूरी, किसकी, सी डी के बीच की दूरी, तो निकालते हैं सी डी के बीच की दूरी, फॉर्मूला क्या हो जाएगा, अब देखिए बिंदु ये है, यानी कि x four minus x three का होल स्क्वायर, ठीक है, x four minus x three का होल स्क्वायर और plus y four minus y three का होल स्क्वायर। अब वैल्यू पुट करते हैं, एक्स फोर की वैल्यू कितनी है, माइनस थ्री है, तो माइनस थ्री पुट कर दीजिए। सी डी के बीच की दूरी चल रही है कितनी, एक्स फोर की वैल्यू माइनस थ्री और ये वाला माइनस ये आ गया। एक्स थ्री की वैल्यू कितनी है, एक्स थ्री की है माइनस वन, तो देखिए ये माइनस है, ऑलरेडी माइनस वन है, तो ये प्लस वन हो जाएगा इसका होल वर्ग। फिर plus y four, y four कितना है आपका ज़ीरो, तो ज़ीरो हो जाएगा। फिर माइनस बाई थ्री कितना है आपका, बाई थ्री कितना टू, तो ये प्लस माइनस टू का होल वर्ग, ठीक है, रख दिया हमने बाई थ्री के स्थान पर। तो ये हो जाएगी आपकी कितनी, माइनस तीन में से प्लस का एक घटा देंगे तो कितना बचेगा माइनस दो, और माइनस दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका चार। फिर प्लस यहाँ पे भी माइनस दो बचेगा तो माइनस दो का स्क्वायर यहाँ भी कितना हो जाएगा आपका चार, यानी कि ये आएगा आपका अंडर रूट आठ। तो कितना हो जाएगा अंडर रूट आठ को खोल देंगे तो सी डी के बीच की दूरी आपकी कितनी हो जाएगी, सी डी के बीच की दूरी भी हो जाएगी आपकी दो अंडर रूट दो मात्रक, वर्ग मात्रक, ठीक है, वर्ग मात्रक। अब क्या बचा देखिए, ठीक है, अब देखते हैं और। तो देखिए ये अब ए बी हो गया, बी सी भी हो गया, सी डी भी हो गया, बचा क्या ए डी, यानी बिंदु ऐसे होंगे, देखिए ए बी सी डी, यानी इन दोनों के बीच की दूरी निकाल दी, इन दोनों के बीच की दूरी भी निकाल दी, इन दोनों के बीच की दूरी भी निकाल दी, बचा क्या ये दोनों। तो इन दोनों के बीच की दूरी निकालते हैं, यानी ए डी, ए डी के बीच की दूरी निकालते हैं अब। तो देखिए हमने पॉइंट भी न्यू पेज में लिख लिए हैं। तो ए डी के पॉइंट ये थे, ए डी के बीच की दूरी फॉर्मूला क्या हो जाएगा इसका, अब फॉर्मूला हो जाएगा x four minus x one का whole square, x four minus x one का whole square plus y four minus y one का होल स्क्वायर। सॉल्व कर देते हैं इसको, अब बहुत आसान है, ए डी के बीच की दूरी। तो एक्स फोर कितना है आपका minus three minus x one कितना है आपका माइनस वन, तो माइनस वन रखेंगे तो ये प्लस वन हो जाएगा इसका होल स्क्वायर, क्योंकि माइनस माइनस जब भी गुणा होगी प्लस हो जाता है। बाई फोर कितना है आपका ज़ीरो माइनस वाई वन कितना है आपका माइनस टू, ये माइनस पहले से ये तो माइनस टू आप और पुट करेंगे तो ये प्लस टू हो जाएगा इसका होल स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा आपके पास ए डी बराबर ये बचेगा माइनस दो, यानी माइनस तीन में से प्लस का एक घटाएंगे तो माइनस दो, और माइनस दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार। फिर प्लस यहाँ पे प्लस दो है और प्लस दो का स्क्वायर भी कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका अंडर रूट आठ। इसको खोलेंगे तो क्या आएगा, बहुत बार खोल दिया ये, दो अंडर रूट दो मात्रक, मात्रक, ठीक है। अब देखिए आपका जो चतुर्भुज बना है वो देख लेते हैं हम थोड़ा सा और। देखिए आपके ए बी के बीच की दूरी कितनी आई, दो अंडर रूट दो मात्रक। बी सी के बीच की दूरी कितनी आई, दो अंडर रूट दो मात्रक। सी डी के बीच की दूरी कितनी आई, दो, यहाँ पे खोल दिया, सी डी के बीच की दूरी दो अंडर रूट दो मात्रक, और ए डी के बीच की दूरी भी कितनी आई, दो अंडर रूट दो मात्रक। यानी कि देखिए जैसे ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये सी पॉइंट है और ये डी पॉइंट है। तो इसके बीच की दूरी हमने निकाली कितनी आई, दो अंडर रूट दो। इसके बीच की दूरी निकाली कितनी आई, दो अंडर रूट दो। इसके बीच की दूरी निक-, निकाली तो कितनी आई, दो अंडर रूट दो। और इसके बीच की दूरी निकाली तो ये भी कितनी आई, दो अंडर रूट दो। तो ये चारों भुजाएं क्या आई हैं, बराबर, यानी कि चारों के बीच की दूरी बराबर है। तो ये क्या है, एक वर्ग बना, यानी कि बना हुआ चतुर्भुज क्या है, एक वर्ग है। हम इन दोनों के बीच की दूरी भी निकालनी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि अगर ये चेंज आ जाते हैं तो ये वर्ग नहीं होगा, है ना, क्योंकि ये भी तो सभी भुजाएं बराबर होती हैं ना। तो निकाल के देखते हैं किसके, ए और सी, ठीक है। ए सी भी हमने निकाला है कहीं ना कहीं, देखते हैं ए सी कितना है। देखिए ए सी कहीं ना कहीं निकाला है जी नहीं, ए सी हमने नहीं निकाला गाइस, क्या ए सी। तो ए सी के बीच की दूरी भी निकाल के देख लेते हैं एक बार। ए सी के बीच की दूरी, ठीक है। अब ए सी के पॉइंट भी लिख लेते हैं इधर हम। तो देखिए ए सी के बीच की दूरी भी हमने निकालने के लिए पॉइंट लिख लिए हैं। तो इसका फॉर्मूला बन जाएगा X three minus X one का होल स्क्वायर और plus Y three minus Y one का होल स्क्वायर, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं हम, ज़्यादा देरी नहीं करेंगे। अब एक्स थ्री कितना है आपका, माइनस वन, और माइनस एक्स वन कितना है आपका, माइनस वन। तो ये देखिए एक्स वन कितना है आपका, माइनस वन, तो ये प्लस वन हो जाएगा और इसका whole square plus Y three कितना है आपका, टू, और माइनस वाई वन कितना है आपका, यहाँ पे देखिए माइनस वन कितना है आपका, ये भी माइनस टू है, तो ये प्लस टू हो जाएगा और इसका वर्ग, ठीक है। तो अब ये कितना हो जाएगा आपका, देखिए ए सी बराबर ये कट जाएगा, यानी कि जीरो और जीरो का स्क्वायर कितना हो जाएगा, जीरो, ठीक है, क्योंकि ये कट जाएगा ना प्लस माइनस वाला जीरो, जीरो का स्क्वायर जीरो प्लस यहाँ हो जाएगा चार, चार का स्क्वायर सोलह, ठीक है, यानी अंडर रूट सोलह, और अंडर रूट सोलह किसका वर्ग वर्गमूल होता है, चार का। तो ए सी बराबर कितना आया, चार, यानी कि ये वाली दूरी कितनी आ गई हमारी, चार आ गई। अब ये वाली भी चार आनी चाहिए बस, तो हमारा ये वर्ग हो जाएगा। तो डी बी के बीच की दूरी, डी बी के बीच की दूरी, डी बी के बीच की दूरी, हम पॉइंट लिख लेते हैं डी और बी के, ठीक है। पहले तो देखिए ये था हमारे पास एक्स फोर और ये बाई फोर और ये एक्स टू और ये बाई टू। तो डी बी के बीच की दूरी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा आपका, पेन गलत आ गया क्या शायद हमारे पास, नहीं सही है। तो ये हो जाएगा आपके पास कितना, यानी कि एक्स फोर बड़ा बड़ा वाला ले रहे हैं ना, बड़ी बड़ी संख्या, X four minus X two का होल स्क्वायर सॉरी हाँ ठीक है, प्लस ठीक है y four minus y two का होल स्क्वायर, ठीक है। तो एक्स फोर कितना है आपका माइनस थ्री, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, माइनस एक्स टू कितना है आपका वन, तो इसका होल वर्ग प्लस बाई फोर कितना है आपका, बाई फोर है आपका देखिए यहाँ पे ज़ीरो और माइनस बाई टू भी कितना है ज़ीरो, यानी कि इसका होल स्क्वायर। तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो, यहाँ पे हो जाएगा आपका माइनस तीन माइनस एक यानी कि माइनस चार, और माइनस चार का स्क्वायर कितना होता है सोलह, और वर्गमूल सोलह किसका वैल्यू होती है चार की, यानी कि डी बी की वैल्यू भी कितनी आ गई आपकी फोर, ठीक है। तो यानी कि ये ये भी फोर है और ये भी फोर है, ठीक है, और ये चारों आपस में बराबर आए हैं, तो बना बना हुआ चतुर्भुज क्या है एक वर्ग है। अतः बिंदुओं से बना चतुर्भुज एक वर्ग है, ठीक है, क्या है एक वर्ग है। अगला क्वेश्चन और देख लेते हैं जल्दी जल्दी। तो देखिए आगे के पॉइंट ये दिए हुए हैं, इनको भी लिख लेता हूँ मैं कॉपी पे। तो देखिए ये हैं पॉइंट, ठीक है। तो देखिए जैसे ए होगा, फिर बी होगा, फिर सी होगा और फिर डी होगा। तो इन दोनों के बीच की दूरी निकालेंगे, इन दोनों के बीच की दूरी, इन दोनों के बीच की दूरी और इन दोनों के बीच की दूरी। देखिए हमें इन्हीं से पता लग जाएगा कि बना हुआ चतुर्भुज क्या है। यदि आप ये नहीं भी निकालेंगे तब भी आपको कोई दिक्कत नहीं है, इन्हीं से पता लग जाएगा हमें, ठीक है। तो हम ज़्यादा लंबा क्वेश्चन नहीं करेंगे, आपको करना है लेकिन हम भुजाओं से बता देंगे, ठीक है। आपको भी निकालनी पड़ेगी इन दोनों के बीच की दूरी भी, ठीक है। तो पहले निकालेंगे, ये होगा आपकी एक्स वन और ये वाई वन, और ये वाली वैल्यू होगी एक्स टू और ये वाली वैल्यू वाई टू, ये वाली वैल्यू होगी एक्स थ्री बाई थ्री और ये होगी एक्स फोर और बाई फोर। सबसे पहले निकालेंगे ए बी के बीच की दूरी, किसके, ए बी, ए बी के बीच की दूरी क्या हो जाएगा, फॉर्मूला हो जाएगा x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा आपका कितना, एक्स टू कितना है थ्री माइनस एक्स वन कितना है माइनस थ्री, तो ये माइनस पहले से यहाँ पे रखेंगे आप माइनस थ्री, तो ये हो जाएगी आपकी प्लस, क्योंकि गुणा हो जाएगी ना वहाँ पे फिर माइनस की, प्लस वाई टू कितना है आपका, वाई टू है वन माइनस वाई वन कितना है आपका फाइव, इसका होल स्क्वायर। सॉल्व करते हैं, ए बी बराबर हो जाएगा थ्री और थ्री जोड़ के छः, छः का स्क्वायर छत्तीस प्लस पाँच मतलब चार बचेगा यहाँ पे माइनस का, माइनस का चार का स्क्वायर सोलह, और इसको जोड़ देंगे कितना हो जाएगा ये छः और छः बारह, बारह का दो हासिल एक, तीन और चार और एक पाँच, यानी कि अंडर रूट बावन आएगा, ठीक है। कितना आएगा अंडर रूट बावन, और अंडर रूट बावन को खोल के देखते हैं कितनी वैल्यू आती है। दो दूनी चार और दो छिंग बारह, और ये दो एकम दो, दो तिया छः, यानी कि आएगा आपका दो बाहर आ जाएगा, तेरह से कट जाएगा, फिर दो बाहर आ गया, जोड़ा बना तो बचा वर्गमूल तेरह, तो इसका आएगा आपका ए बी बराबर दो अंडर रूट तेरह मात्रक, वर्ग मात्रक सॉरी, ठीक है। अब निकालते हैं हम किसके, यानी कि बी सी, यानी कि बी सी के बीच की दूरी, किसके, बी सी के बीच की दूरी, बी सी के बीच की दूरी क्या बनेगा फॉर्मूला इसका, बिंदु ये है, यानी कि एक्स थ्री माइनस, आप पहले कर ले, कर रहे थे x two minus x one, आप करेंगे x three minus x two का होल स्क्वायर और plus y three minus y two का होल स्क्वायर। तो क्या हो जाएगा ये, एक्स थ्री कितना है आपका ज़ीरो है, ठीक है, और माइनस एक्स टू कितना है आपका थ्री है, तो ये minus three plus y three कितना है आपका थ्री माइनस वाई टू कितना है आपका वन, तो ये वन का होल स्क्वायर, बी सी चल रहा है ये। यहाँ बचेगा माइनस थ्री, माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस का नौ हो जाता है, यहाँ बचेगा दो, दो का स्क्वायर चार हो जाता है, तो ये कितना हो जाएगा नौ, नौ और चार बी सी बराबर अंडर रूट तेरह, ठीक है। क्या बनना है अंडर रूट तेरह जी, और अंडर रूट तेरह खुलता नहीं है, ठीक है। अब बी सी भी हो गया आपका, अब निकालेंगे हम क्या, क्या सी डी, ये हो गया ए बी बी सी, अब निकालेंगे सी डी के बीच की दूरी, सी डी के बीच की दूरी क्या बन जाएगा फॉर्मूला अब, सी डी के बीच की दूरी यानी कि x four minus x three, ठीक है, x four minus x three का whole square plus y four minus y three का होल स्क्वायर। वैल्यू पुट कर देते हैं, इसमें ज़्यादा देर नहीं करेंगे। एक्स फोर कितना है आपका माइनस वन, तो माइनस वन, फिर ये माइनस ये आ जाएगा। एक्स थ्री कितना है आपका ज़ीरो, तो ज़ीरो का होल स्क्वायर, ठीक है, प्लस बाई फोर कितना है आपका, बाई फोर है आपका माइनस फोर, तो ये माइनस फोर, फिर माइनस बाई थ्री कितना है आपका, बाई थ्री है आपका थ्री, तो इसका होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा आपका कितना माइनस वन बचेगा, माइनस वन का स्क्वायर वन ही होता है। फिर प्लस माइनस फोर और माइनस थ्री यानी कि माइनस सेवन और माइनस सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन होता है। तो ये बनेगा आपका फोर्टी एट अंडर रूट में। इसको देख लेते हैं, खुलता है तो ये फोर्टी एट, दो दूनी चार और दो चौक आठ, दो एकम दो और दो दूनी चार, दो छिंग बारह, और ये तीन से कटेगा, तीन दूनी दो से भी कट जाएगा, दो तिया छः, यानी कि ये बाहर आ गया एक बार, ये जोड़ा बना, ये दोनों बाहर आ गए एक बार, गुणा में बचेगा तीन, यानी कि बचेगा चार अंडर रूट तीन मात्रक। कितनी आई, चार अंडर रूट तीन वर्ग मात्रक, ठीक है। उसके बाद ए हो गई सी डी के बीच की दूरी, ठीक है। अब निकालेंगे हम क्या बचा, सी डी भी हो गया, अब निकालेंगे हम ए डी, यानी कि ये पॉइंट और ये पॉइंट लेना पड़ेगा, निकाल लेते हैं। ए डी के बीच की दूरी क्या बन जाएगा फॉर्मूला, बिंदु क्या क्या देखिए ए डी यानी कि ये बिंदु यानी X four minus X one का whole square, X four minus X one का होल स्क्वायर, फिर plus Y four minus Y one का होल स्क्वायर। वैल्यू पुट करेंगे आपका, देखिए एक्स फोर कितना है, एक्स फोर है आपका माइनस वन, तो माइनस वन हो जाएगा ये, और ये माइनस एक्स वन कितना है आपका माइनस थ्री, तो ये पहले से ही है, और माइनस थ्री क्या हो जाएगा तो प्ले प्लस थ्री हो जाएगा, क्योंकि माइनस माइनस गुणा जब भी होगी प्लस हो जाता है। बाई फोर कितना है आपका माइनस फोर है, तो माइनस फोर पुट करना पड़ेगा आपको, minus one by one, by one कितना है आपका फाइव, तो फाइव पुट कर दीजिएगा, तो ये हो जाएगा आपका ए डी बराबर, यहाँ बचेगा माइनस थ्री है और सॉरी प्लस थ्री है और माइनस वन है, तो बचेगा प्लस टू और प्लस टू का स्क्वायर फोर, फिर प्लस ये माइनस पाँच है और ये माइनस चार है, माइनस पाँच और माइनस चार कितना हो जाएगा आपका माइनस नौ, और माइनस नौ का स्क्वायर कितना हो जाएगा एट्टी वन यानी इक्यासी। इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एट्टी फाइव। अब देख लीजिएगा एट्टी फाइव खुल रहा है क्या, देखते हैं। पाँच एकम पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, और नहीं खुल रहा, ठीक है, तो ये आपका इतना ही रहेगा। अगर हम देखें, देखिए यहीं समझा देते हैं। अब देखिए ये होगा आपका ए पॉइंट, ये होगा आपका बी पॉइंट, ठीक है। तो इन दोनों के जो बीच की दूरी आई है वो कितनी आई है, ए बी के बीच की दूरी देखिए कहाँ गया हमारा ए बी, ये है दो अंडर रूट तेरह ये अलग समझा रहे हैं, ठीक है। और फिर नीचे का होगा आपका बी सी, बी सी के बीच की दूरी कितनी है, खाली अंडर रूट तेरह, तो ये देखिए अलग है, यानी कि छोटा हो सकता है, टेढ़ा हो सकता है, तो ये हो जाएगी अंडर रूट तेरह सी। फिर देखिए फिर क्या है इसके बाद सी के बाद है आपका डी, तो सी डी के बीच की दूरी कितनी है, चार अंडर रूट तीन, यानी कि ये क्या था ऐसे जा रहा हो, यानी कि चार अंडर रूट तीन। फिर है आपकी डी, अब ए डी के बीच की दूरी कितनी है, ए डी के बीच की दूरी अंडर रूट पिचासी, तो क्या होता है ये ऐसे जा रहा हो अंडर रूट पिचासी, मतलब सारी भुजाएं अलग अलग आई हैं, इसका मतलब कोई भी ये चतुर्भुज नहीं बनना है, ठीक है। चतुर्भुज तो बन रहा है लेकिन ऐसा चतुर्भुज नहीं बनना जिसका नाम हो कोई, ठीक है। तो अतः दिए गए बिंदुओं से कोई विशेष, यानी कोई नाम वाला चतुर्भुज नहीं बनना है, विशेष चतुर्भुज नहीं बन रहा है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड है इसका, वो आपको खुद करना होगा, देख लीजिएगा, आसान क्वेश्चन है, ये भी कोई टफ नहीं है। जो हमने बाकी दो क्वेश्चन किए हैं इसी की तरह आपको ये क्वेश्चन भी कर देना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है बिल्कुल सेम इसी की तरह करना है और देख लेना है दूरियां कैसी कैसी आ रही हैं, आपको पता लग जाएगा, ठीक है। और ये भी, ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सातवां, ये हम आपको नेक्स्ट पार्ट में कराएंगे। चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।